आज की वीडियो में हम आपसे सेयर करेंगे सलवार में पॉकट और चैनल लगाने का तरीका तो सबसे पहले आप पॉकट की लंबाई चुड़ाई समझे की पॉकट की लंबाई चुड़ाई हमने कितनी कटिंग की है तो लंबाई हमने यहाँ पर इसकी cutting की है 15 इंची और इसकी चुड़ाई हमने cutting की है 6.5 इंची आप हम इसी में ही pocket का mark लगाएंगे तो उपर से हमने 7 इंची में mark लगाना है इस तरीके से और हम इसे सीधा खीचेंगे तो यह mark की लंबाई आपको रखनी है 5 इंची यहाँ तक हम यह mark को खीच कर लाएकर आएंगे बस इसी से हट कर हमें 2 point का एक mark all लगाना है यहाँ पर हमने pocket का जो मूँख खुलना है वो खुलना है 5 इंची तो 5 इंची में यहाँ पर mark लगाना है तो इस तरीके से हमने square tap का दोनों तरफ mark लगा दिया है आप हम pocket को बना कर दिखाते हैं तो यह होगी हमारी सलवार, जिसमें हमें pocket को बनाना है, तो यहाँ पर हमारा नेफा खुला है, तो यहाँ पर देखें दोस्तों हमारा नेफा खुला है, तो इस नेफे से हमने 6 इंची में mark लगाना है, तो यहाँ पर हमने 6 इंची में mark लगाना है, और उपर से हम नेफे से 3 नीची में पॉकट को नीचे की तरफ लगाएंगे यहां पर हमने प्लस का मार्क लगा लेना है अब हम पॉकट को लेंगे जिसमें हमने मार्क लगाया है उसे हमने इस प्लस के पास में इस तरीके से बिठाना है और यहां पर हमने जिस तरीके से हमारा यह मार्क लगा है इसी स में हमने सिलाई देनी है इस तरीके से हमने मार्क के हिसाब से सिलाई कर ली है अब हम इसकी कटिंग करेंगे तो यह कटिंग हमने किस तरीके से करनी है यहां से हम सीधी कटिंग इस तरीके से करेंगे और कोने में लाकर हमने कटिंग को इस तरीके से भी सेब देनी है तो यहां पर आप देख रहे होंगे कि कटिंग हमने इस तरीके से कर ली है तो दोनों तरफ हमने भी सेब में कट की है अब हम इसे अंदर की तरफ पल्टेंगे तो यहाँ पर हमने नाखुनसे से अच्छी तरीके से बठाना है तो चाहता आप प्रेस से भी से बठा सकते हैं तो यह हमारा सीधे की तरफ इस तरीके से बठेगा अब हम इसमें चैन लगाएंगे तो यह होगी हमारी चैन तो चैन को आपको सीधे की तरफ इस तरीके से पकड़ना है और इसके नीचे में बठाना है तो देखे दोस्तो इस तरीके से आपको बठाना है चैन को और यह चैन का जो हमारा लॉक रहता है इसे हमने एकदम इसके किनारे में लाकर बठाना है इस तरीके से तो यहाँ पर हमारा लौक नजर आ रहा है अब यहाँ से हम सिलाई स्टार्ट करेंगे किनारे से और पूरे किनारे पर मारते हुए हम यहाँ पर लेकर सिलाई को आएंगे तो चलिए मलते हैं तो यहाँ पर सिलाई को आप हलका सा बांदे चैन को आपको बंदी रखना है इसे आपको इस तरीके से खोल कर नहीं लगाना है इस तरीके से खोल कर लगाएंगे तो आपको काफी परिसानी आएगी तो इस तरीके से हमें बंदी रखना है चैन को अभी इससे क्या होता है कि हमारा जो मसीन का चाप रहता है वो बहुत अच इसी तरीके से चैन के उपर में चलता है चैन को फिनीसिंग से लगाने के लिए हमें ये सिलाई एकदम टॉप में देनी है तो थोड़ी दूर हमें यहां पर मसीन को रोकना है जो भी हमारा लॉक है इसे हम अंदर की तरफ करेंगे तो दोस्तों यहां पर हमारा लॉक है इसे हमने अंदर की तरफ इस तरीके से कर लेना है और उसके बाद में हम इसमें सिलाई देंगे तो यहां पर आपको चैन के दूसरे भाग को भी अंदर में अच्छी तरीके से बठा लेना है और उसके बाद में सिलाई देनी है हो सके तो यहाँ पर आप सिलाई को थोड़ा बांद दे थोड़ी दूर सिलाई देने के बाद में लॉक को हम उपर की तरफ खीचेंगे तो दोनों चैने आपस में मिलने से हमारी मसीन सही तरीके से चलती है अब हम इसमें सिलाई देंगे तो दोस्तों यहाँ पर हमारी चैन लग गई है आप हम पॉकेट को पीछे की तरफ से बनाएंगे तो यहाँ पर आप देख रहोंगे दोस्तों कि यह हमारी सिलाई यहाँ पर नजरा रही है तो इसे आपको हाप इंची बढ़ाकर चैन की कटिंग करने है और इधर की चैन हमारी पहले से सही सेटिंग है यानि कि हाप इंची हमारी कपड़े के अंदर में ही है है यहां पर हम असानी से कपड़ को होल्ड कर सकते हैं ति haven hours इंची के कटिंग करने हैं तो इस तो इस तरीके से हमने यहां पर इसकी कटिंग कर ली है आप हम पउकट को यहां पर मिलाist हैं तो हमारे dolphin में है से से मिलाना है और यहाँ पर नाकुन से बठाएंगे और देखे दोस्तों कि सिर्ट मोस्त को ले रहे हैं इस तरिक्ष तो यहाँ आद देखे दूस्तों यह टोस्तों यह पॉऴटों मारी इसतर् ank ponto हम इस तरीके से व्र से मिल रही कि स्वीधा मिलेगी आप हमने इस पार्ट को इस तरीके से फोल्ड करना है और नाकून से बठाना है इसी तरीके से हमने दूसरे पार्ट को भी खोल्ड करना है और यहां पर भी नाकून से से बठा दे अब यहां से मीडिल से हम स्टार्ट करेंगे वोड़ी दूर आगे बढ़कर हम इसके नीचे के पल्ले को पकड़ेंगे पॉकट के और इसे भी फोल्ड करेंगे हाप इंची का इसी तरीके से हमने उपर के पल्ले को भी हाप इंची का फोल्ड करना है तो फिर से अब देख ले दोस्तो इस तरीके से हमने आप नीची की तर जाने पूरे पॉक्ट में स्लाई देनी हैं कि तो यहां पर हमने हमने इसे हाप इंचे स्ट्री के पॉल्ड करना है फिर हमें फॉल्ड और करेंगे तो इस तीरिके सापको फॉल्ड को करना तो इधर विए हम हाप इन चीस देखें जब फोल्ड करेंगे फिर फोल्ड इसे एक और करेंगे तो देखें दोस्तों यह हमारी पॉकट की सिलाई इस तरीके से हो गई है अब हम सामने की तरफ आपको दिखाते हैं कि सिलाई हमारी किस तरीके से हुई है तो दोस्तों इस तरीके से हमने यहां पर सिलाई दे दी हैं और यहां पर हमारी यह पॉकट बन गई है अब इसके ऊपर हम एक सिलाई और देंगे क्योंकि हमारी यहां पर खाली रह जाता हिस्सा जिसे हमें दबाने के लिए पर हुआ देनी पड़ेगी यहां पर हम स्यरीं की इस्तेके से देंगे तो पहले लोग को मुद्धर की तरफ राखना है M और यहां से हमस्ली श्क्राट करेंगे और 10 डिकने है राज करें अ यहां से लाग को बांदें कि लौक को पर की तरफ लेकर जाएं something कि याप भी लाइक को बाण देंगें कि यहां पर हमने सिलाय को बाण दिया है वस्स one ंहीं पर हमें सिलाई को रखना है इधर एक ख़ना है नहीं तो आपके पॉकट का मूध बंध हो जाएगा तो इस तीकेस हमने ये सिलाई दे दी हैं तो दोस्तों ये चैनल लगाने का तरीका आपको कैसा लगा ये हमें कॉमेंट बॉक्स में बताना ना बूले और भी कुछ जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे पंजाबी फैसन डिजानर को भी सब्सक्राइब कर ले वहाँ पर भी हम काफी वीडियो थैंक यू